Good morning everyone, welcome to exam Orbit classes. आज है 4 November और आज के सेशन में 4 November से संबंधित करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज का ये सेशन आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है, तो जल्दी से एक बार क्लास को शेयर कर देंगे। तो सबसे पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर आपको करना है कमेंट्स बॉक्स में। वनडे विश्व कप इतिहास में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन हैं? जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी, रविंद्र जडेजा, सचिन शर्मा। इस सवाल का आंसर आपको क्लास के लास्ट में मिल जाएगा और जिनको आंसर पता है उनको कमेंट्स बॉक्स में लिखना है। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, सॉफ्टवेयर एनकोर का निर्माण किसने किया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, सॉफ्टवेयर एनकोर का निर्माण किया गया है निर्वाचन आयोग के द्वारा। डिस्कस कर लेते हैं इस न्यूज़ के बारे में। भारत निर्वाचन आयोग ने एनकोर के माध्यम से संपूर्ण उम्मीदवार और चुनाव प्रबंधन के लिए इन हाउस सॉफ्टवेयर डिज़ाइन किया है। एनकोर का जो पूरा नाम है वो है enabling communication on real time environment. याद रखेंगे, पूछा जा सकता है। इसी के साथ आपको याद रखना है कि इलेक्शन कमीशन ने चुनावी साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए शिक्षा मंत्रालय के साथ एक समझौता किया है और ये समझौता हाल ही में हुआ है। अब रिवीजन करेंगे इलेक्शन कमीशन से संबंधित करंट अफेयर के बारे में। भारत निर्वाचन आयोग ने किसे अपना नेशनल आइकन नियुक्त किया है? तो राजकुमार राव को किया गया है, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। निर्वाचन आयोग ने कितने राज्यों में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान किया है? तो 5 राज्यों में विधानसभा इलेक्शन होने वाले हैं, जिनमें शामिल है छत्तीसगढ़, मिजोरम, मध्य प्रदेश, राजस्थान और तेलंगाना। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से बन सकता है। पूछा जा सकता है कि वर्तमान में छत्तीसगढ़ में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो आप याद रखेंगे 90 है। मिजोरम में विधानसभा सीटें 40 हैं। मध्य प्रदेश में विधानसभा सीटें 230 है वर्तमान में। राजस्थान में 200 हैं और तेलंगाना में विधानसभा सीटों की संख्या 119 है। तो ये जो विधानसभा सीटें हैं आपको याद रखनी है। निर्वाचन आयोग ने मतदाताओं को प्रेरित करने के लिए मैं भारत हूँ, हम भारत के मतदाता हैं गीत तैयार किया है। किस राज्य में मतदान प्रतिशत 90% से अधिक करने के लिए चुनाव आयोग ने मिशन 929 लॉन्च किया था? तो त्रिपुरा में इसकी लॉन्चिंग की गई थी। अब आपको बताना है कि वर्तमान में त्रिपुरा में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है। भारत के चुनाव आयोग ने 23 से 24 जनवरी तक किस शहर में प्रौद्योगिकी और चुनाव अखंडता का उपयोग विषय पर दूसरे अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी की? तो यह सम्मेलन नई दिल्ली में हुआ था।
देखिए, भारत निर्वाचन आयोग, जिसे चुनाव आयोग के नाम से भी जाना जाता है, एक स्वायत्त संवैधानिक निकाय है जो भारत में संघ और राज्य चुनाव प्रक्रिया का संचालन करता है। यह देश में लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधानसभाओं, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनावों का संचालन करता है। आप याद रखेंगे कि इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी, ये बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, और इस संशोधन के द्वारा मतदान की जो उम्र है वो 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी। भारत निर्वाचन आयोग का गठन 25 जनवरी 1950 में हुआ था। भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन थे। अनुच्छेद 324 का संबंध इलेक्शन कमीशन से है। भारतीय संविधान के भाग 15 में अनुच्छेद 324 से लेकर अनुच्छेद 329 तक निर्वाचन की व्याख्या की गई है। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को क्लास का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगला सवाल है कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड किस देश में कार्यालय स्थापित करेगा? तो फ्रेंड्स, केंद्रीय केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है, इसका जो कार्यालय है वो यूएई में स्थापित किया जाएगा, यानी कि कहाँ पर? संयुक्त अरब अमीरात में। संयुक्त अरब अमीरात में भी कहाँ पर? तो दुबई में स्थापित किया जाएगा, जिसकी घोषणा किसके द्वारा की गई है? तो केंद्रीय शिक्षा मंत्री यानी कि धर्मेंद्र प्रधान जी ने की है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का जो प्रधान कार्यालय है वो कहाँ पर है? तो आपको याद रखना है नई दिल्ली में है। अब बात कर लेते हैं संयुक्त अरब अमीरात की। तो मैप में आप लोकेशन देखेंगे, देखिए ये है सऊदी अरब, फिर है यमन, फिर है ओमान, और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात। किस देश ने चंद्रमा पर अपना पहला रोवर राशिद भेजा था? संयुक्त अरब अमीरात ने। इजराइल ने किस देश के साथ मुक्त व्यापार समझौता किया है? तो ये यूएई के साथ हुआ है इजराइल का। और जो संयुक्त अरब अमीरात है इसकी राजधानी अबू धाबी है। यहाँ की करेंसी को यूएई दिरहम कहते हैं। राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान है। ऑर्डर ऑफ जायद संयुक्त अरब अमीरात का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। बाराकाह परमाणु संयंत्र भी आपको संयुक्त अरब अमीरात में देखने को मिलता है। अगला सवाल है कि निम्न में से कौन सा राज्य धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए बहुभाषी माइक्रोसाइट लॉन्च करेगा? तो फ्रेंड्स, इस साइट की जो लॉन्चिंग है वो केरल के द्वारा की जाएगी। तो बहुभाषी माइक्रोसाइट कौन लॉन्च करेगा? केरल करेगा। किस लिए? तो राज्य में धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए इस साइट की लॉन्चिंग की जाएगी। अब बात कर लेते हैं केरल की। तो मैप में लोकेशन देखेंगे आप सभी, ये है केरल।
केरल के बारे में क्या क्या याद रखना है? तो केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है, आधिकारिक भाषा मलयालम है, मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन है, राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खां है, विधानसभा सीटें 140 हैं, राज्यसभा सीटें 9 हैं, लोकसभा सीटें यहाँ पर 20 हैं। केरल की प्रमुख झील है वेम्बनाड झील, अष्टमुदी झील और पेरियार झील। फ्रेंड्स याद रखना है कि देश की सबसे लंबी झील कौन सी है? तो वेम्बनाड झील है जो कि केरल में है। प्रमुख नदियां पेरियार, पंपा और भरतपुरा, जिसे हम भरतपुझा नदी के नाम से भी जानते हैं। प्रमुख फेस्टिवल ओणम है। प्रमुख लोक नृत्य कथकली है। मकर विलक्कू फेस्टिवल सबरीमाला मंदिर के अंदर केरल में मनाते हैं। भारत में सर्वाधिक लिंगानुपात और साक्षरता किस राज्य की है? तो केरल की है। केरल के प्रमुख नेशनल पार्क हैं Anamudi Shola national park, Periyar national park, Silent Valley national park, Eravikulam national park, Pampadum Shola national park यहाँ के प्रमुख नेशनल पार्क हैं। प्रमुख अभ्यारण्य है मुथंगा वन्यजीव अभ्यारण्य, चिन्नार वन्यजीव अभ्यारण्य, पेराविकुलम टाइगर रिजर्व और वन्यजीव अभ्यारण्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंपनी सचिवों का इक्यावनवां राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ पर हुआ है? तो कंपनी सचिवों का जो इक्यावनवां राष्ट्रीय सम्मेलन है ये वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुआ है। डिस्कस कर लेते हैं सम्मेलन के बारे में। तो फ्रेंड्स इस सम्मेलन को उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी के द्वारा संबोधित किया गया है और यह सम्मेलन तीन दिवसीय है, यानी कि तीन दिनों तक इसका आयोजन किया जाएगा। चार नवंबर तक ये आयोजित होने वाला है। कहाँ पर? वाराणसी में। और इसका जो आयोजन है वो भारतीय कंपनी सचिव संस्थान के द्वारा किया जा रहा है। और ये जो इक्यावनवां राष्ट्रीय सम्मेलन है इसका विषय रखा गया है Bharat at the rate G twenty, शासन और प्रौद्योगिकी के माध्यम से सतत भविष्य को सतत सशक्त बनाना, ये इसका विषय रखा गया है। भारतीय कंपनी सचिव संस्थान जो है इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसके चार क्षेत्रीय कार्यालय हैं जिनमें शामिल है दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता और मुंबई। वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? तो मनीष गुप्ता इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। अब रिवीजन करेंगे सम्मेलन लेटेस्ट Current Affairs. एक नवंबर 2023 को एआई सुरक्षा शिखर सम्मेलन की मेजबानी किसने की है? तो यूके के द्वारा की गई है। केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने नई दिल्ली में सोलहवें शहरी गतिशीलता भारत सम्मेलन का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नई दिल्ली में नौवें जी ट्वेंटी संसदीय अध्यक्ष शिखर सम्मेलन यानी कि पी ट्वेंटी का उद्घाटन किया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 10 जनवरी 2024 को, याद रखेंगे कब, 10 जनवरी 2024 को वाइब्रेंट गुजरात शिखर सम्मेलन के दसवें संस्करण का उद्घाटन करेंगे।
अगला सवाल, भारत ने हाल ही में किस देश के साथ मोबिलिटी एंड माइग्रेशन एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए हैं? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे ये हस्ताक्षर किसके साथ किए गए हैं? तो इटली के साथ किए गए हैं। किसके साथ? इटली। अब बात करेंगे इटली के बारे में। तो इटली कहाँ पर आता है? यूरोप महाद्वीप में आता है। ये देखिए, ये है इटली। याद रखेंगे इटली की जो सीमा है वो मेडिटेरियन सी से लगती है। इटली की कैपिटल है रोम। रोम किस नदी के किनारे है? तो टाइबर नदी के किनारे है। ये आपको याद रखना है। इसके अलावा इटली की करेंसी को यूरो कहते हैं। माउंट एटना ज्वालामुखी इटली में है। इटली की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो पो नदी है। जैसा कि आप सभी पिक के माध्यम से समझ सकते हैं, ये है पो नदी, जो कि इटली की सबसे लंबी रिवर है और ये काफ़ी सुर्खियों में रही थी, तो हो सकता है एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाए। अगला सवाल है कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस शहर में इंडिया मैन्युफैक्चरिंग शो का उद्घाटन किया है? तो इंडिया मैन्युफैक्चरिंग शो का जो आयोजन है वो कहाँ पर हुआ है? बेंगलोर, कर्नाटक में हुआ है और इसका उद्घाटन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा किया गया है। फ्रेंड्स, ये तीन दिवसीय कार्यक्रम है जिसकी थीम रखी गई है make in India make for the world. ये थीम आपको याद रखनी है। कहाँ पर हुआ है? कर्नाटक, बेंगलोर में। अगला सवाल, किस देश ने परमाणु परीक्षण प्रतिबंध प्रतिबंध संधि का अनुमोदन वापस ले लिया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे इसे वापस ले लिया गया है रूस के द्वारा। किसके द्वारा? रूस के द्वारा। अब इस संधि से संबंधित जो सवाल है ना वो आपको याद रखने हैं, जैसे कि व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध जो संधि है ये कब लागू हुई थी, तो ये आपसे पूछी जा सकती है। इसे लागू किया गया था सितंबर उन्नीस सौ छियानवे में। अगर मैं आपसे पूछूं कि सीबीडीटी का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है, तो आप याद रखेंगे वियना में है। वियना किसकी कैपिटल है? तो ये ऑस्ट्रिया की कैपिटल है और यहीं पर इसका हेडक्वार्टर है। वर्ष 2023 में कितने देशों के पास परमाणु हथियार हैं? तो 9 देशों के पास हैं। विश्व का सबसे बड़ा परमाणु शस्त्रागार किस देश के पास है? तो ये वर्तमान में रूस के पास है। रूस की राजधानी मास्को है। रूस की करेंसी को रूबल कहते हैं। रूस के वर्तमान में प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन है, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं और मैप में आप देखेंगे तो रसिया आपको दिखाई देगा। और दुनिया की सबसे गहरी झील बैकाल झील है, जो कि आपको कहाँ देखने को मिलेगी? तो रसिया में देखने को मिलेगी। अगला सवाल, भारत में पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर कोस्टा सेरेना के डोमेस्टिक सेलिंग का उद्घाटन किसने किया है? तो फ्रेंड्स डोमेस्टिक जो सेलिंग है इसका उद्घाटन किया गया है सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा। सर्बानंद सोनोवाल कौन है? तो ये केंद्रीय बंदरगाह, जहाज रानी और जलमार्ग मंत्री हैं वर्तमान में, और इन्हीं के द्वारा मुंबई में भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर कोस्टा सेरेना की घरेलू नौकायान का शुभारंभ किया गया है।
हाल ही में संपन्न ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट 2023 में भी साल दो हज़ार सैंतालीस तक भारत में 50 मिलियन क्रूज यात्रियों के लक्ष्य पर चर्चा की गई थी। इस तरह की क्रूज की पहल देखो अपना देश का हिस्सा है, ठीक है। आप याद रखेंगे इसकी लॉन्चिंग किसने की है? सर्बानंद सोनोवाल ने की है। कहाँ से की है? मुंबई, महाराष्ट्र से की है। रिवीजन करेंगे उद्घाटन, लेटेस्ट Current Affairs. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने तीन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स पर वर्चुअली उद्घाटन किया है और ये हाल ही में किया गया है। प्रधानमंत्री ने नई दिल्ली में इंडिया मोबाइल कांग्रेस के सातवें संस्करण का उद्घाटन किया। पूछा जाए अगर आपसे कि इंडिया मोबाइल कांग्रेस का जो सातवां संस्करण है ये कहाँ पर हुआ था? दिल्ली में। अमित शाह ने गुजरात के गांधीनगर के कलोल में इफ्को के नैनो डीएपी प्लांट का उद्घाटन किया था। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने नई दिल्ली में भारतीय सैन्य विरासत महोत्सव का उद्घाटन किया था। अगला सवाल, वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 के दूसरे संस्करण का उद्घाटन किसने किया है? तो वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 का जो दूसरा संस्करण है इसका उद्घाटन किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। याद रखेंगे कब किया गया, तो 3 नवंबर को किया गया है नई दिल्ली में भारत मंडपम में। दूसरा संस्करण था और इस कार्यक्रम के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने फूड स्ट्रीट का भी उद्घाटन किया है और इसका जो आयोजन है वो 3 से 5 नवंबर तक आयोजित किया जाएगा और इस कार्यक्रम का जो समापन है यानी कि 5 नवंबर को इसका समापन किया जाएगा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा। अगला सवाल है कि किसे हाल ही में दूसरे रोहिणी नैयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो सेकंड जो रोहिणी नैयर पुरस्कार है ये दिया गया है दीनानाथ राजपूत को, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। तो डिस्कस कर लेते हैं इनके बारे में कि आखिर इन्हें इस पुरस्कार से क्यों सम्मानित किया गया है। देखिए, पूर्व सॉफ्टवेयर इंजीनियर दीनानाथ राजपूत को छत्तीसगढ़ के बस्तर में आदिवासी महिलाओं के सशक्तिकरण में उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए दूसरे रोहिणी नैयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दीनानाथ राजपूत ने नस्कल नस्ल प्रभावित क्षेत्रों में केवल महिलाओं के लिए किसान उत्पादक संगठन की स्थापना की थी। अब रिवीजन करेंगे पुरस्कार लेटेस्ट Current Affairs. बेंगलुरु के 10 वर्षीय बिहान तल्या को wild life photographer of the year का पुरस्कार दिया गया। पश्चिम बंगाल के जो राज्यपाल हैं इन्होंने दुर्गा भारत सम्मान पुरस्कार प्रदान किए। यूरोपीय संघ का सखारोव पुरस्कार 2023 ये दिया गया जीना महसा अमीनी को। पुणे में नेत्र विज्ञान के लिए किसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है डॉक्टर ए एम गोखले।
क्लास की शुरुआत में जो सवाल मैंने आपसे पूछा था कि वनडे विश्व कप इतिहास में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन हैं, तो इसका सही आंसर था ऑप्शन बी मोहम्मद शमी है। याद रखेंगे आप सभी। तो अब रिवीजन कर लेते हैं कल के सेशन का कि कल हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा था। फीफा पुरुष विश्व कप 2034 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे सऊदी अरब के द्वारा की जाएगी 2034 में। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के प्रतिनिधि मंडल ने किस द्वीप देश के साथ संबंध बढ़ाए हैं? तो सोलोमन द्वीप के साथ बढ़ाए हैं। अगर सोलोमन द्वीप के बारे में डिटेल से जानना है तो कल का सेशन आप सभी जरूर देख लीजिएगा। किस शहर के राजभवन में प्रतिष्ठित सिंहासन कक्ष, जो ब्रिटिश युग की भव्यता का प्रमाण है, का नाम बदलकर सरदार वल्लभ भाई पटेल की स्मृति में रखा गया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे ये कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। किस देश के सर्च इंजन बाइडू ने चैट जीपीटी का भुगतान संस्करण लॉन्च किया है? तो बाइडू कहाँ का सर्च इंजन है? ये है चीन का। श्रीलंका के त्रिंकोमाली में भारतीय स्टेट बैंक की शाखा का उद्घाटन किसने किया है? तो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी के द्वारा किया गया है। केरल ज्योति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो केरल ज्योति पुरस्कार जो कि केरल का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है, यह पुरस्कार मिला है टी पद्मनाभन को, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। किस मंत्रालय द्वारा विशेष अभियान 3.0 सफलतापूर्वक संपन्न किया गया है? तो खनन मंत्रालय के द्वारा यह संपन्न किया गया है। Tata power renewable energy limited के नए सीईओ और एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स इनका नाम है दीपेश नंदा, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। अगला सवाल, साल 2023 के ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज से किसे सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है नंदिनी दास, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप 2023 में पुरुषों की 50 मीटर राइफल्स 3P event में किसने स्वर्ण पदक जीत लिया है? तो ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर ने गोल्ड मेडल जीता है। मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम के तहत किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों का दर्जा हासिल किया है? तो उसका सही आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि जम्मू कश्मीर ने। तो ये था कल का करंट अफेयर। अगर डिटेल से जानना है तो एक बार कल की क्लास जरूर देख लीजिएगा। अब डिस्कस कर लेते हैं टॉप 10 Statick GK क्वेश्चन।
किस देश की सीमा काले सागर, काला सागर से नहीं लगती है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे बेलारूस की सीमा नहीं लगती है। बर्फ का विशाल क्षेत्र जो धीरे धीरे पहाड़ी से नीचे पिघलकर खिसकता रहता है उसे क्या कहा जाता है? ग्लेशियर। पोलो खेलते समय किस भारतीय बादशाह की मृत्यु हुई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक की। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने। सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? खान अब्दुल गफ्फार खान को। साइमन कमीशन को और किस नाम से जाना जाता है? तो व्हाइट मैन कमीशन के नाम से जानते हैं। मनुष्य ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया था? तांबा। तंबाकू का पौधा किनके द्वारा भारत लाया गया? पुर्तगालियों के द्वारा। बर्तन बनाने में प्रयुक्त जर्मन सिल्वर एक मिश्र धातु है जिसमें शामिल है कॉपर, जिंक और निकेल। वह जीव कौन सा है जो वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है? तो लाइकन के द्वारा किया जाता है। कल के सेशन में आपसे सवाल पूछे गए थे जिनके आंसर देख लेते हैं। ओशन शील्ड 2023 अभ्यास कहाँ पर हुआ? तो इसका सही आंसर था ऑप्शन बी, बाल्टिक सागर में इसका आयोजन किया गया था। निम्न में से किस राज्य सरकार ने संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष के सहयोग से जस्ट आस्क नामक एआई संचालित चैटबॉट पेश किया? तो इसका सही आंसर था ऑप्शन ए, मध्य प्रदेश। विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? तो इसका सही आंसर था ऑप्शन डी, सुपीरियर झील है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर था ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश में है। अब आप सभी के लिए सवाल हैं जिनके आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में लिखने हैं। पहला सवाल है कि किस देश की सरकार ने एक अहम फैसला लेते हुए स्कूलों में हिजाब और नकाब पर रोक लगा दी है? कजाकिस्तान, इजराइल, जापान या फिर ईरान। शंघाई सहयोग संगठन की सरकार प्रमुखों की बैठक कहाँ हुई? बीजिंग, ताशकंद, बिश्केक या फिर नई दिल्ली। जापान, दक्षिण कोरिया, उत्तर कोरिया, चीन और रूस में से किसकी सीमा जापान सागर से नहीं लगती है? रूस, चीन, उत्तर कोरिया या उपरोक्त में से कोई नहीं। चेरिएरना कॉफ़ी किस देश में उत्पादित की जाती है? वियतनाम, कैमरून, लाइबेरिया या फिर यमन। तो फ्रेंड्स इनके जो आंसर हैं वो आपको कमेंट्स बॉक्स में देने हैं। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।